आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 12 फिजिक्स के 50 इंपोर्टेंट टापिक अगर आप इन टापिक को पढ़ ले तो तो बोर्ड एक्जाम में आपका 101 परसेंट सत्ता नंबर बिल्कुल पक्का हो जागा क्योंकि यह जो टापिक है इससे एक भी क्वेश्चेन बाहर से अगर पूछा तो आप इसके बाद मेरे चैनल को अंसस्क्राइब कर देना क्योंकि इसकी बाहर से कुछ नहीं पूछा जेगा 101 परसेंट गैरांटी इन क्वेश्चन को आप अभी तैयार कर लो ठीक है यह क्वेश्चन आप हर जगद देखोगी कि बोर्ड एक्जाम का कोई इसा पेपर नहीं है जिस पेपर में यह क्वेश्चन ना पूछा गया है बिल्कुल एक एक क्वेश्चन को समझना इस क्वेश्चन में आपके अतु लगी लगु उत्री दिर्ग उत्री सभी टाइप की क्वेश्चन को हमने समिलित किया हो गया है साथ एक साथ कुछ निमे वो दिसा में प्रवेश करता इलेक्टरान का पत्थ होगा की तरह का पत्थ होगा यह आपको बतारा इसके बाद जो नेष्ट हमारा क्वेस्चन है वह हैं प्र्त्विकी चुंबकी दुरू पर नतिकोड का मान कितना होता है यह चीज़ों को आपको बताना है देखो यह एक नंबर टाइप की क्वेश्चन है इसके बाद पुछा जा सकता आपका लेंज का नियम यानि लेंज की नियम किसके सरच्छर पर आधारी तो होता है यानि अनुरूप होता है फिर एल भाई आर की वीमा आपसे पूछा जा स सकता है ठीक है इसके बाद आपके बूर्ड एक्जाम में पूछेगा कि किस प्रत्य धारा परिपत में बोल्टेज भी तता धारा आई की बीच कलांतर होगा ठीक है एक नंबर वाले क्वेश्चन है इसके बाद यहां पर पूछ देगा आपसे बिद्दू चुंब की पेपर में यह ना पूछा गया ठीक है बहुत जादे इंपर्टेंट है यह सब चीजों को आभी तयार कर लेना इसके बाद इसके बाद जो नेस्ट है क्वेश्चन वह यह आपके बूर्ड एक्जाम में आएगा कि कौन सी बिद्दू चुंब की तरंगे नहीं है ठीक है य इसके बाद जो नेस्ट है वह गट्डन जो प्रकास के अनप्रसत तरंगी के प्रक्यति को बैइकत करती उसको आपको बताना है नेस्ट कोस्ट वए है डुरुवर कोड़ P तथा क्रांति कोD C की बीच में समन्ध आपको बताना है फोटान की गतीज द्रब्यमान का सुत्र इसको आपको तयार कर लेना इन सब चीजों को अभी आप तयार कर लो कि यह बहुत बार पूछे गए हैं इसके बाद एक हाइडोजन प्रमारू के आइनिक करने के लिए आविस्ट्रिक नियूंतम उर्जा क्या होगी इस चीज को बतानी इसके बाद एक MU के तुली उर्जा है ठीक है अब इसको आप तयार करने इसके बाद दो प्रमारू की प्रमारू क्रमांग समान प्रंतू प्रमारू 자 fund नहीं करता है पिर अर्ध्चालक में बैदूद चालन होता हैं इंसourt इन सब चीज़ों को कर ले त से एक भी बाहर question नहीं आने वाले हैं तेकि यह मेरा दावा है फिर बैदूत बीभो की परिभासा तता इसका बीमा लिखे इसके बाद आपको derivation आएगा कि सिद्ध कीजिए कि यह आपका जे बराबर सिग्मा इजहां इचालक का बैदूत उर्जा तता जे धरा का घनत तो है और स्यमा बेजस चालकता है यह आपको प्रूफ करना है इसके बाद law बन क्या वाले यह आप इसके बाद जो नेश्ट है वो है कि एक कुंडली का सोव प्रेड़ गुलांग 10 मिली हेंडरी इसमें बैदु धरा 5 मिली सेकेंड में 5 इंपियर से 15 इंपियर हो जाती प्रेड़ विद्दु त्वाहक बलका मानिक्यत कीजिए इसके बाद जो नेश्ट क्वेश्टन है वो है कला समंदक सुरूतों से आप क्या समझते हो इन सब चीज़ों को आप तयार कर लोगे क्योंकि बहुत ज़्यादे बार की बोर इक्जाम में पूछे जाते हैं प्रकास बैदुत उर्जर्जन के नियम आपको बताना है ठीक यह सब चीज़े आपके बोर इक्जाम में बिल्कुल छप चुके है और यहां पर दीव ब्रॉगली तरंग देर के लिए बेंजग को प्राप्त करना है इसके बाद जो नेश्ट है वो है इड्रोजन प्रमाड करता है इसके बाद रेडियू एक्टिव च्हाय का नियम क्या है ठीक है इसको आपको तयार करेना क्योंकि बहुत बार पूछे गया है अब यहां पर ठोसों में उपस्तित उर्जा बेंडों के नाम लिखिए पूछ देगा आपको इसके बाद नेश्ट कोईस्चन देख ल आपको तयार कर लेना है इसकी बाद अनन्त विस्तार की समतल अब इसी प्लेट की निकट बैदू छेत्र की त्रिवरता वाला भी सुत्र आपको यह कंप्लीट कर लेना है डेरिवेशन इसकी बाद अनन्त लंबाई की सीधे तार की निकट बैदू छेत्र की त्रिवरता वा ठीक है उसका एक प्लेलिस्ट है आप वहां से जाकर इन सभी डेरिवेशन को बिल्कुल आसान और सरल सब्दों में देख सकते हैं इसके बाद नेश्ट कोईश्चन की इलेक्टान के अनुगमन बेक के सिधान दोरा ओम की नियम का निगमन कीजिए इसके बाद जो नेश्ट कोईश्चन है वो है आँका परिभासा देना है और यह मात्र किकना दोर्म्त्र Southeast की बिछ सुत्र को बिस्ठापेत करना है इसके बाद त्रस्फर्मां में आपको सिध्धान बताना है कि किया है। इसके बाद केंद्री उचीष्ट की चोड़ाई कोई ग्याद कीजिए फिर लाइमन सरी बामन सरी पास्टन सरी फुन्ट सरी तरंग दैर की गणना करना ठीक आपको इसमें से कोई एक पूछेगा दो पूछेगा तीन भी पूछ सकता है तीन सब चीजों को आपको बहुत अच इसके बाद आप देख रहे हो तो आज ही बीडियों बस इतना है मिलोंगा एक नेश्ट बीडियों तब तक लिए धन्यवाद